Hello everybody, welcome back to channel. तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Casio CTX 9000 की back panel के बारे में। तो आइए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। तो यहाँ पर हम सबसे पहले back panel का फर्स्ट option देखेंगे। तो यहाँ पर आपको मिलेगा पावर पोर्ट, जो कि आप इजीली CTX 9000 के साथ जो Adaptor आया है उसे कनेक्ट करके अपने keyboard को पावर दे सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर दो अलग अलग पैडल्स के option दिए गए हैं, जिसमें आप सस्टेन पैडल या फिर वॉल्यूम पैडल यहाँ पर अटैच करके अपने keyboard के साथ उसे use कर पाएंगे। तो यहाँ पर हमारा फोर्थ option है ऑडियो in का। तो बेसिकली ऑडियो in तब use किया जाता है जब आपको aux to aux cable connect करके यहाँ पर कुछ प्ले करना हो, जैसे कि आप कोई एम पी थ्री या कोई सॉन्ग प्ले करना चाहते हैं तो उसके लिए यहाँ पर ऑडियो in का भी काफ़ी अच्छा option यहाँ पर मिलता है। उसके बाद का option यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छा दिया गया है। जनरली काफ़ी सारे लोग keyboard के साथ सिंगिंग भी करते हैं, तो उनके लिए यहाँ पर माइक अटैच करने का भी option दिया गया है। एंड इसी तरह से अगर आपको माइक का वॉल्यूम कंट्रोल करना है तो यहाँ पर आपको एक छोटा सा नोब मिलता है पीछे की तरफ, जिससे आप अपने माइक का वॉल्यूम कंट्रोल कर सकते हैं। एंड इसी तरह से जब आप माइक को अटैच करते हैं एंड अगर आप इसमें इफेक्ट्स भी ऐड करना चाहते हैं तो keyboard में वो अलग अलग फंक्शंस दिए गए हैं, जिससे आप अपने माइक में रिवर्ब, डिले इस तरह के इफेक्ट्स भी ऐड कर पाएंगे। उसके बाद का option है यहाँ पर फ़ोन्स का। तो बेसिकली आप यहाँ पर अपने हेडफोन, ईयरफोन कनेक्ट कर सकते हैं एंड अपने keyboard का मॉनिटर अपने हेडफोन या फिर ईयरफोन में ले सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर जो हमारे दो लास्ट option दिए गए हैं इस पैनल में, वो है लेफ्ट एंड राइट। मतलब कि अगर आपको आउटपुट कनेक्ट करना है तो आपको लेफ्ट मोनो एंड यहाँ पर राइट का option दिया गया है लाइन आउट के लिए, ताकि आप अगर बाहर लाइव शो करते हैं एंड उसमें अगर आपको बड़े स्पीकर्स में अपना साउंड देना है, एम्पलीफाई करना है, तो यहाँ पर आप jack to jack cable connect करके इसे भी use कर पाएंगे। एंड यहाँ पर keyboard की दूसरी साइड आपको यहाँ पर USB का option मिलता है, जिसमें आपको सबसे पहले to host and to device, मतलब कि यहाँ पर आप अपनी pen ड्राइव कनेक्ट कर सकते हैं। बेसिकली pen ड्राइव आप नॉर्मली कुछ भी data अपना बैकअप लेने के लिए या फिर अगर आपको keyboard अपडेट करना है, एंड ऐसे काफ़ी सारे फंक्शन है pen ड्राइव के, जिससे आप ईजिली यहाँ पर pen ड्राइव के slot में अपनी pen ड्राइव को अटैच करके यहाँ पर keyboard में use कर पाएंगे। एंड उसके बाद टू होस्ट का option है, मतलब कि आप डायरेक्टली अगर अपने data मैनेजर को अपने keyboard के साथ कनेक्ट करना चाहते हैं या बैकअप लेना चाहते हैं तो ये आपको काफ़ी अच्छा यहाँ पर option दिया गया है। तो बस गाइज आज के इस वीडियो में इतना ही। आज के इस वीडियो में हमने देखा कि back panel में हमें कौन से कौन से option मिलते हैं और उसका क्या use होता है Casio CTX 9000 में। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.